प्रश्नावली बारह दशमलव एक के पार्ट वन वीडियो में हमने प्रश्न संख्या एक से प्रश्न संख्या तीन तक के प्रश्नों को हल किया था। आज हम प्रश्नावली बारह दशमलव एक के पार्ट टू वीडियो में प्रश्न संख्या चार और प्रश्न संख्या पाँच के प्रश्नों को हल करेंगे। प्रश्न संख्या चार है, निम्नलिखित को सरल कर हल कीजिए। तो इसका क्वेश्चन नंबर ए है four p minus two into p plus seven equal to two. आइए इसे सरल करते हैं और हल करते हैं। आ, ये या फोर पी माइनस ये टू से मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा टू पी और ये plus minus minus two into seven fourteen equal to two. अब हम यहाँ four p minus two p ये हो जाएगा हमारा two p minus fourteen equal to two. अब हम क्या करेंगे कि दोनों ओर फोर्टीन ऐड कर देंगे, यानी जोड़ देंगे। तो यहाँ हम ऐड कर दे रहे हैं फोर्टीन, बायां पक्ष में किया और ये दाहिना पक्ष में भी कर रहे हैं, तो टू प्लस फोर्टीन। तो यहाँ ये टू पी, ये माइनस फोर्टीन और प्लस फोर्टीन ये कैंसिल हो गया, तो ये टू पी इक्वल टू हो गया सिक्सटीन। अब क्या करेंगे कि हम बायां पक्ष में और दाहिना पक्ष में दो से भाग दे दे रहे हैं, तो ये टू पी बाई टू और ये सिक्सटीन बाई टू, तो हमारा आ जा रहा है p equal to eight. अब क्वेश्चन नंबर बी ले रहे हैं, ये है twelve minus three into y minus two plus three plus sorry ये इक्वल टू है यहाँ पर, ये equal to three plus five into two minus y. पहले से सरल करेंगे तो ये हो गया ट्वेल्व माइनस थ्री वाई और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा थ्री इंटू टू सिक्स, और इधर दायां तरफ three plus five into two ten और ये माइनस फाइव वाई।
तो यहाँ पर हो गया हमारा ये 12 प्लस सिक्स यानी 18 माइनस थ्री वाई, और दाहिने पक्ष में हो गया थ्री प्लस टेन हो गया थर्टीन माइनस फाइव वाई। इस बार हम क्या करेंगे इस स्टेप में प्लस फाइव वाई दोनों ओर ऐड कर दे रहे हैं, बायां पक्ष में भी और दाहिना पक्ष में भी। तो ये हमने दोनों पक्ष में फाइव वाई ऐड कर दिया, तो ये माइनस फाइव वाई और प्लस फाइव वाई कैंसिल हो गया और यहाँ हमारा बच गया बायां तरफ 18 और ये माइनस थ्री वाई और प्लस फाइव वाई ये हो जाएगा two y equal to thirteen. अब हम इस स्टेप में क्या करेंगे, बायां पक्ष और दाहिना पक्ष दोनों ओर माइनस एटीन कर देंगे। तो यहाँ बायां पक्ष में हमने किया और दाहिना पक्ष में भी माइनस एटीन कर रहे हैं। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ प्लस एटीन है और ये माइनस एटीन, ये कैंसिल हो गया। तो यहाँ हमारा बचा आ रहा है टू वाई इक्वल टू ये थर्टीन माइनस एटीन हो जाएगा हमारा माइनस फाइव। अब दोनों ओर दो से डिवाइड कर रहे हैं तो two y by two equal to minus five by two. तो ये हमारा आ गया y equal to minus five by two. प्रश्न number C, x minus five into x minus one equal to five into two minus x. आइए इसे सरल करते हैं और हल करते हैं। X minus five से मल्टीप्लाई करेंगे फाइव एक्स और ये माइनस माइनस प्लस हो गया यहाँ, तो five into one five equal to five into two ten minus five x. यहाँ x minus five x ये हमारा हो गया minus four x plus five equal to ten minus five x. ये minus four x plus five है बायां पक्ष में। अब हम क्या करेंगे इस स्टेप में आ, दोनों ओर एल एच एस में और आर एच एस में फाइव एक्स ऐड कर देंगे। तो यहाँ हम बायां पक्ष में पहले फाइव एक्स ऐड कर रहे हैं और इस बार दाहिना पक्ष में कर रहे हैं।
plus five x. अब इससे क्या हो रहा है कि ये जो दाहिना पक्ष में माइनस फाइव एक्स है और प्लस फाइव एक्स, ये कैंसिल हो जाएगा और यहां माइनस फोर एक्स बाएं पक्ष में माइनस फोर एक्स और five x plus five x, ये हमारा हो जाएगा एक्स और ये है यहां plus five equal to ten. अब दोनों पक्ष में हम फाइव माइनस कर देंगे यानी घटा देंगे। ये हमने बाएं पक्ष में घटाया और ये दाहिना पक्ष में घटाया, तो ये हमारा हो गया, ये प्लस फाइव और माइनस फाइव कैंसिल हो जाएगा, तो यहां हमारा आंसर आ गया x equal to five. अब D number question, x minus one by four equal to two x minus one. दोनों पक्ष में हम चार से गुना कर दे रहे हैं यानी मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं। क्यों ऐसा कर रहे हैं कि ये जो हर में चार है वो कैंसिल हो जाएगा। X minus one by four into four और यहां two x minus one into four, तो ये फोर और ये फोर कैंसिल हो गया। तो ये हमारा यहाँ है x minus one और ये चार से यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो चार दूनी आठ एक्स माइनस चार एका चार। अब x minus इधर बायां पक्ष में x minus one है और दाहिना में एट एक्स माइनस फोर। हम जानते हैं कि हमें हल करने के लिए चर को बाएं पक्ष में सिर्फ होना चाहिए, तो दाहिने वाले पक्ष में जो एट एक्स है इसको कैंसिल करने के लिए हम क्या करेंगे, दोनों पक्ष में एट एक्स घटा देंगे। तो यहां घटाते हैं माइनस एट एक्स और दाहिने पक्ष में भी घटाते हैं माइनस एट एक्स, तो ये प्लस एट एक्स और माइनस एट एक्स ये दो कैंसिल हो गया और बायां पक्ष में हो गया एक्स माइनस एट एक्स, तो ये हो जाएगा माइनस सेवन एक्स और फिर ये माइनस वन है माइनस वन इसकल टू यहां हो गया माइनस फोर। अब दोनों पक्ष में हम वन ऐड कर देंगे, यहां हमने बायां पक्ष में किया और दाहिना पक्ष में भी हम वन ऐड कर दे रहे हैं, तो ये हमारा इधर ये तो कैंसिल हो जाएगा, माइनस वन प्लस वन ये कैंसिल हो गया, तो ये है minus seven x equal to minus three, तो ये हो जाएगा। अब अब क्या करेंगे कि हम दोनों ओर माइनस सेवन से डिवाइड कर दे रहे हैं।
तो ये हमारा आ गया x equal to three by seven. प्रश्न संख्या पांच, समीकरण को हल कर जांच कीजिए। तो इसका ए नंबर है four x plus three equal to eight x minus nine. आइए इसे हल करते हैं। तो आ, कैसे हल करेंगे, हम हम जानते हैं कि हमें चर को बाईं ओर रखना है, तो दाहिनी ओर जो चर है इसे हमें कैंसिल करना होगा और कैंसिल करने के लिए हमें दोनों पक्ष में एट एक्स माइनस करना होगा, यानी घटाना होगा। तो देखिए बाएं पक्ष में हमने एट एक्स माइनस किया और दाहिने पक्ष में भी हम माइनस एट एक्स किया हमने किया, तो ये प्लस एट एक्स और माइनस एट एक्स कैंसिल हो गया। तो आ, ये four x minus eight x ये हो गया हमारा minus four x plus three equal to minus nine. इस बार हम दोनों पक्ष में थ्री माइनस कर दे रहे हैं, आ, हाँ थ्री माइनस कर दे रहे हैं। तो ये मैंने बायां पक्ष में किया और दाहिना पक्ष में भी करते हैं। तो बायां पक्ष में प्लस थ्री माइनस थ्री ये कैंसिल हो गया, तो ये आ गया हमारा minus four x equal to minus twelve. अब दोनों पक्ष में माइनस फोर से हम भाग दे देंगे, तो ये minus four x by minus four equal to minus twelve by minus four. तो हमारा यहां पर आंसर आ जा रहा है एक्स बराबर तीन। अब है कि हमें इसे जांच भी करना है कि जो हमारा आंसर आया वो सही है अथवा गलत। तो हम क्या करेंगे कि दोनों पक्ष में बारी बारी से हम x का मान रखकर हम देखेंगे कि क्या उसका मान बराबर आता है अथवा नहीं। तो आइए इसे जांच करते हैं। जांच आ, सबसे पहले एल एच एस यानी बायां पक्ष, तो एल एच एस हमारा है फोर एक्स प्लस थ्री, तो हम x का मान यहां तीन बैठाते हैं, चार गुना तीन जोड़ तीन, तो ये हो गया चार तीन बारह और तीन जोड़े तो ये आ गया पंद्रह। अब आर एच एस ये है एट एक्स माइनस नाइन, तो ये हो गया eight into three minus nine. तो देखिए आठ तिहाई चौबीस और चौबीस से नौ घटाएंगे तो हमारा पंद्रह आता है। इसका मतलब कि जो हमने x का मान तीन निकाला वो सही है। इस प्रकार हम क्या देख रहे हैं, इसलिए L H S equal to R H S, ये हमारा जांच हो गया, ये सही है।
प्रश्न number B, twelve x minus three into x plus one is equal to six. आइए इससे पहले हल करते हैं। ट्वेल्व एक्स माइनस, ये मल्टीप्लाई करेंगे थ्री, थ्री से, three into x three x और ये minus plus minus three into one, three is equal to six. Twelve x minus three x, ये आ गया हमारा nine x minus three is equal to six. अब दोनों पक्ष में हम तीन जोड़ देंगे, nine x minus three plus three is equal to six plus three. ऐसा क्यों हमने किया? क्योंकि ये बायां पक्ष में जो माइनस थ्री है इसे हमें कैंसिल करना है, तो ये माइनस थ्री और प्लस थ्री ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये हमारा आया nine x is equal to nine. अब दोनों पक्ष में हम नौ से भाग दे दे रहे हैं, तो nine x by nine is equal to nine by nine, तो हमारा एक्स का मान आ जा रहा है एक। अब इसकी जांच आप स्वयं करें। जांच कैसे करेंगे मैं बता दे रहा हूं। एल एच एस, जो एल एच एस है यहां इसका मान रखिए, फिर आर एच एस आपका यहां पर तो दिया ही हुआ है छः। अब एल एच एस का आ, ये जो व्यंजक है इसे लिख के वहां x का मान एक बैठाइए, उसके बाद देखिए कि क्या ये दोनों बराबर आता है अथवा नहीं, ये आप स्वयं करें।
प्रश्न C, three into x minus four is equal to four into three plus x. आइए इस समीकरण को हम हल करते हैं, या ये थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो थ्री एक्स माइनस ट्वेल्व और दाहिना पक्ष में ट्वेल्व प्लस फोर एक्स। अब दोनों पक्ष में हम फोर एक्स घटा देंगे, तो three x minus twelve minus four x is equal to twelve plus four x minus four x. तो दाहिना पक्ष में हम देख रहे हैं प्लस फोर एक्स है और ये माइनस फोर एक्स है, तो ये कैंसिल हो गया। आ, तो हमारा बायां पक्ष में बच गया है three x minus four x यानी minus x minus twelve is equal to twelve. अब दोनों पक्ष में हम ट्वेल्व ऐड कर दे रहे हैं, तो minus x minus twelve plus twelve और दाहिना पक्ष में ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व। तो बायां पक्ष में हम देखते हैं माइनस ट्वेल्व और प्लस ट्वेल्व, ये कैंसिल हो गया।
तो आ, हमारा आ गया minus x equal to twenty four. अब दोनों पक्ष को हम माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं, तो minus x into minus one और ये twenty four into minus one, तो ये हमारा आ गया minus x into minus one यानी एक्स, और यहां हो जाएगा माइनस ट्वेंटी फोर। तो x का हमारा यह मान आ रहा है माइनस ट्वेंटी फोर। अब इसकी जांच आप स्वयं करें। प्रश्न संख्या ए में जिस तरह से हमने आ, किया है ठीक उसी तरह से आप इसकी जांच करें।
प्रश्न संख्या D, nine x plus one equal to nine into x minus one minus five x. आइए इसे हल करते हैं। तो ये बायां पक्ष में तो है नाइन एक्स प्लस वन, दाहिना पक्ष में ये गुना करेंगे nine into x nine x minus ये नाइन माइनस फाइव एक्स, या nine x plus one equal to यहाँ नाइन एक्स और माइनस फाइव एक्स, तो ये हमारा आ गया फोर एक्स माइनस नाइन। अब दोनों पक्ष में हम फोर एक्स माइनस कर दे रहे हैं, यानी घटा दे रहे हैं, तो nine x plus one minus four x equal to four x minus nine minus four x, दोनों पक्ष में हमने घटा दिया तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो दाहिने पक्ष में ये प्लस फोर एक्स है और ये माइनस फोर एक्स है, तो ये कैंसिल हो गया। और बायां पक्ष में nine x minus four x, तो ये हो गया हमारा five x plus one equal to minus nine. अब हम क्या करेंगे कि दोनों पक्ष में वन माइनस कर देंगे, तो five x plus one minus one और यहां माइनस नाइन माइनस वन, तो ये प्लस वन और माइनस वन कैंसिल हो गया, या five x equal to minus ten. अब दोनों पक्ष में फाइव से डिवाइड कर दे रहे हैं, यानी भाग दे दे रहे हैं, तो five x by five equal to minus ten by five, तो ये हमारा आ गया x equal to minus two. अब x का जो मान माइनस टू आया है इसकी जांच भी हमें करनी है। तो यह जांच आप कैसे करेंगे, ये मैं पुनः कह रहा हूं कि प्रश्न संख्या ये जो ए है इसमें हमने जांच करके दिखाया है किस तरह से जांच करते हैं, तो इसकी जांच भी आप स्वयं करेंगे।